हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और भाई आज के वीडियो में बात करेंगे the all new Maruti Suzuki WagonR VXI CNG के बारे में। तो इतने दिनों से इस गाड़ी का इंतजार था, बहुत सारे भाई जो कि LXI CNG नहीं लेना चाहते थे और चाहते थे कि अपर वेरिएंट्स में भी मारुति CNG प्रोवाइड कराए, तो वो मौका भी आ गया है, क्योंकि टाटा में कई सारे वेरिएंट्स में आपको टियागो और टिगोर में CNG मिलती है, तो उस वजह से मारुति ने भी अपनी वैगनार में दो वेरिएंट्स में CNG प्रोवाइड करा दी है, LXI CNG और भाई vxi CNG। तो आज के वीडियो में vxi CNG के बारे में बात करेंगे कि क्या कुछ फीचर्स आपको vxi CNG में मिलते हैं, क्या कुछ प्राइस इस गाड़ी का है और आपको ये गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, वो सारी बातें आज के वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि एक्सटीरियर में कोई भी ऐसा नोटिसेबल फर्क आपको नहीं मिलेगा नई वैगनार और पुरानी वैगनार में। हेलोजन हेडलाइट्स और उसी के नीचे जो टर्न इंडिकेटर है वो प्लेस किया गया है। फोग लैंप्स VXI वेरिएंट में आपको नहीं मिलेंगे। क्रोम फिनिश के साथ में जो ग्रिल है वो आपको मिलती है और नीचे ब्लैक कलर में स्किड प्लेट का जो डिजाइन है वो यहाँ पे दिया गया है। और ओवरऑल जो फ्रंट लुक है वो बिल्कुल सेम टू सेम आपको मिलती है जैसे कि पहले आपको मिलती थी। अब चलते हैं साइड की तरफ।
तो उससे पहले एक चीज़ आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा कि अगर आपके पास भी पुरानी गाड़ी और आप टेंशन में है कि उसके पार्ट आपको मिलेंगे नहीं मिलेंगे मार्केट में, तो उसकी जो टेंशन है वो भाई आप boodmo पे छोड़ दीजिए, क्योंकि boodmo पे हर गाड़ी के आपको पार्ट्स मिल जाते हैं, चाहे नई गाड़ी हो, पुरानी गाड़ी हो, छोटी गाड़ी हो, बड़ी गाड़ी हो, हर गाड़ी के पार्ट्स आपको boodmo पे अवेलेबल मिल जाते हैं। प्ले स्टोर से आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आपने पार्ट मंगा लिया और हो सकता है कि वो गाड़ी में फिट ना हो या कोई भी इश्यू हो तो आप उसको रिटर्न भी कर सकते हैं। टेन डेज की जो रिटर्न पॉलिसी है वो भी आपको boodmo पे मिलती है। तो भाई पार्ट्स की टेंशन छोड़ो और अपनी गाड़ी के साथ खुश रहो। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, आप वहां से भी उसको चेकआउट कर सकते हैं।
तो ये फ्रंट और साइड का जो कंबाइंड लुक है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। टायर्स की बात करें तो 14 इंच के टायर्स आपको मिलते हैं VXI वेरिएंट में, और जो टायर्स हैं वो आपको व्हील कवर्स के साथ में मिलते हैं। कि जो CNG का वजन था या गाड़ी का वजन था उसमें 13 इंच के टायर्स कहीं ना कहीं LXI वेरिएंट में छोटे लगते थे, अब आपको 14 इंची टायर्स यहाँ पे मिलेंगे। कोई भी बॉडी क्लेडिंग आपको नहीं मिलती है। एक सौ पैंसठ एम एम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो मिल जाती है। ABS और EBD के साथ में रियर में ड्रम और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स दिए गए हैं। टर्न इंडिकेटर आपको फेंडर के ऊपर ही मिलता है VXI वेरिएंट में। बॉडी कलर में ORVMs दिए गए हैं, ए और बी दोनों ही पिलर्स बॉडी कलर में, और जो सी पिलर है वो भाई ब्लैकआउट किया गया है, लेकिन उस पर आपको पॉलिशिंग जरूर करनी पड़ती है क्योंकि वो भाई थोड़ा थोड़ा वाइटिश होता चला जाता है time to time. Body colour में ही जो डोर हैंडल्स है वो आपको VXI वेरिएंट में मिल जाते हैं। अब चलते हैं एक बार रियर में, तो जो रियर लुक है वो यहाँ से आप देख सकते हैं। रियर में भी कोई ऐसा नोटिसेबल फर्क आपको नहीं मिलेगा इस गाड़ी में, एज इज जैसी आपको पहले मिलती थी वैसी ही गाड़ी अभी भी भाई मिल रही है। हेलोजन में ही बड़ी सी जो टेल लैंप है वो आपको मिलती है, high mount stop lamp, नंबर प्लेट एप्लिक दी गई है क्रोम फिनिश के साथ में रिफ्लेक्टर्स और पार्किंग सेंसर्स बम्पर पे प्लेस किए गए हैं और जो स्किड प्लेट का डिज़ाइन है वो आपको बॉडी कलर में ही पीछे मिल जाता है। तो ओवरऑल साइड या जो बैक का लुक है वो एजिज आपको पहले जैसा ही मिलता है। बूट खोलने के लिए जो लीवर है वो यहाँ आपको मिल जाता है और जो फ़र्क है वो ये सबसे बड़ा फ़र्क है कि जो सिलेंडर है सीएनजी का वो आप यहाँ बूट में देख सकते हैं। तो अब wagon R V X I C N G के साथ में आपको मिल रही है तो बूट स्पेस आपको उतना ही मिलता है जितना कि आपको एल एक्स आई में मिलता है। टोटल मिला के अगर सिलेंडर ना हो तो 341 लीटर का जो बूट है वो आपको गाड़ी में मिलता है, लेकिन सिलेंडर रखने के बाद भाई बूट जो है वो कम हो जाता है। लेकिन फिर भी वैगनार में सबसे ज़्यादा स्पेस मिलता है इस सेगमेंट की सीएनजी गाड़ियों से। कोई भी बूट लाइट आपको नहीं मिलती है। 12 किलो का जो सिलेंडर है वो वीएक्सआई वेरिएंट में भी आपको मिलता है और जो स्टेपनी है वो भी भाई आपको 14 इंच की ही वैगनार में मिलती है। वीएक्सआई वेरिएंट में रिमोट कंट्रोल चाबी आपको मिलती है और जो दोनों ही चाबियां वो लॉक अनलॉक के बटन के साथ में आपको मिल जाती हैं। इंटीरियर की बात करें तो ब्लैक फिनिश के साथ में जो दरवाजे का इंटीरियर है वो आपको मिलता है। चारों ही पावर विंडोज़ आपको मिल जाती हैं यहाँ पे और जो लॉक अनलॉक का बटन है वो दिया गया है। Driver window one touch down function के साथ में मिलती है, वन टच अप फंक्शन के साथ में नहीं मिलती है। पावर एडजस्टेबल ओ आर वी एम्स आपको मिल जाते हैं। सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल्स, बोतल होल्डर और जो स्पीकर हैं वो भाई दरवाजे पे दिए गए हैं। ड्राइवर सीट की हाइट एडजस्ट करने का कोई भी ऑप्शन इस वेरिएंट में नहीं मिलता है। फैब्रिक में ही डुअल टोन में आपको सीट्स दी गई हैं। सीट आगे पीछे कर सकते हैं, बैक रेस्ट एडजस्ट आप कर सकते हैं और काफ़ी बढ़िया यहाँ पे फिक्स हेडरेस्ट के साथ में जो सीट्स हैं वो आपको मिलती है। और डुअल टोन में जो डैशबोर्ड की लुक है वो भाई आप यहाँ से देख सकते हैं। इस गाड़ी में आपको आइडल स्टार्ट स्टॉप का जो फंक्शन है वो नहीं मिलता है। पेट्रोल और सीएनजी का कन्वर्टिंग बटन और लाइट के कंट्रोल्स यहाँ ड्राइवर के राइट साइड में दिए गए हैं। ब्लैक फिनिश के साथ में एसी वेंट्स दिए गए हैं और जो एमआईडी है वो आपको बिल्कुल नॉर्मल लुक के साथ में यहाँ पे आपको मिलती है। स्पीडोमीटर एनालॉग और जो बाकी की इन्फॉर्मेशन हैं वो आपको डिजिटल दिख जाती हैं। Gear shift indicator, gear position, fuel consumption, distance to empty, door ajar warning जैसे जो फीचर्स हैं वो भाई आपको इस गाड़ी में मिल जाते हैं। स्टीयरिंग की बात करें तो स्टीयरिंग पे कोई भी कंट्रोल यहाँ पे नहीं दिया गया है। सिल्वर फिनिश का यूज किया गया स्टीयरिंग पे और डुअल एयरबैग के साथ में ये गाड़ी आपको मिलती है। एक एयरबैग आपको स्टीयरिंग में मिलता है और दूसरा को ड्राइवर के बिल्कुल सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं। स्टीयरिंग को आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं। टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट का कोई भी ऑप्शन इस वेरिएंट में आपको नहीं दिया गया है। सेंटर कंसोल पे चलें तो टू डीन का जो म्यूजिक सिस्टम है वो आपको यहाँ पे मिलता है। यूएसबी, ब्लूटूथ और ऑक्स कनेक्टिविटी के साथ में ये सिस्टम इस गाड़ी में आपको मिलता है और सभी जो कंट्रोल्स हैं कॉल वगैरह के वो भी भाई इसी के नीचे यहाँ पे दिए गए हैं, आप बड़ी आसानी से देख सकते हैं। मैनुअल एसी और हीटर दोनों ही गाड़ी में मिलते हैं, जिसके कि कंट्रोल्स यहाँ सेंटर कंसोल पे दिए गए हैं। 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट आपको मिल जाता है, छोटा मोटा सामान रख सकते हैं। 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में गाड़ी मिलती है। जो एक कप होल्डर है वो आपको पीछे हैंड ब्रेक के साथ में मिल जाता है, लेकिन उसके अलावा कोई भी स्पेस यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा। छोटा सा ग्लोबॉक्स कंपार्टमेंट दिया गया है यहाँ पे।
Manually adjustable day night IRVM इस वेरिएंट में आपको मिल जाते हैं। फ्रंट में कैबिन लाइट और जो वैनिटी मिरर है वो को ड्राइवर वाले सनवाइजर पे आपको मिल जाता है। फिक्स ग्रैब हैंडल्स ही इस गाड़ी में आपको मिलते हैं। तो भाई ये था इस गाड़ी का इंटीरियर फ्रंट कैबिन। तो देख सकते हैं कि किस तरह की जो लुक है वो आपको यहाँ पे मिलती है। बहुत ज़्यादा कोई ऐसा चेंज आपको इंटीरियर की लुक में भी नहीं मिलता है इस गाड़ी में। रियर की बात करें तो रियर दरवाजे पे भी ब्लैक फिनिश के साथ में जो इंटीरियर है वो दिया गया है। सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल्स, बोतल होल्डर और स्पीकर लगाने की जो जगह है वो भाई आपको मिल जाती है। रियर सीटिंग आप देख सकते हैं कि डुअल टोन में जो सीट्स हैं वो आपको मिल रही हैं। फिक्स हेडरेस्ट दिए गए हैं। सिक्सटी फोर्टी की जो स्प्लिट सीट है वो आपको मिल जाती है। पे आर्म रेस्ट या जो कप होल्डर्स हैं वो भाई आपको इस गाड़ी में नहीं मिलते हैं। बैठ के देख लेते हैं कि स्पेस कितना क्या मिलता है। तो भाई वैगनार में जो स्पेस है वो आपको पूरा मिलता है। लेग रूम हो, थाई सपोर्ट हो, बढ़िया आपको मिलता है और अच्छी कुशनिंग के साथ में जो सीट्स हैं वो आपको मिलती है। बीच का बम्प भी उतना ऊंचा नहीं है और फायर एक्सटिंग्विशर भी सीट के नीचे आपको मिल जाता है। रियर सीट पे बैठने के बाद जो डैशबोर्ड की लुक है वो इस तरह की आपको भाई दिखाई देती है। इंजन की बात करें तो इस गाड़ी में आपको नौ सौ अट्ठानवे सीसी, छप्पन बी एच पी, बयासी एन एम टॉर्क और चौंतीस किलोमीटर पर केजी की माइलेज के साथ में three cylinder kit NC petrol engine दिया गया है। तो जो इंजन है वो भी यहाँ पे भाई चेंज कर दिया गया है। जो नया इंजन आपको सेलेरियो सीएनजी में मिलता था वो अब वैगनार सीएनजी में भी आपको मिलने लगा है। तो उस हिसाब से ज़्यादा रिफाइनमेंट के साथ में जो इंजन है वो आपको यहाँ पे मिल रहा है। प्राइसिंग की अगर बात करें तो मारुति wagon R VXI CNG की जो एक शोरूम कीमत है वो है छः लाख इक्यासी हज़ार और ये गाड़ी ऑन रोड आपको पड़ती है लगभग सात लाख छियासी हज़ार रुपये की। तो भाई साढ़े सात लाख से भी ऊपर का जो बजट है वो आपको चाहिए wagon R V X I C N G लेने के लिए। तो अच्छा खासा बजट आपका चाहिए और इस रेंज में टियागो भी आपके सामने उपलब्ध है जो कि कहीं ना कहीं वैल्यू फॉर मनी साबित होती है। तो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर आपको माइलेज ज़्यादा चाहिए और बूट स्पेस ज़्यादा चाहिए, मारुति का भरोसा चाहिए, तो आप इस गाड़ी की तरफ भाई आसानी से जा सकते हैं। बाकी पैसा आपका है, मर्जी आपकी चलनी है, चॉइस आपकी होनी चाहिए और अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बढ़िया चॉइस आपने करनी है ताकि आपका एक एक पैसा भाई वसूल हो सके। तो यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।